दोस्तों नमस्कार, मैं फिर से एक नए बिजनेस आइडिया के साथ आप लोगों का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे बिजनेस के बारे में जिसकी डिमांड आज मार्केट में सबसे ज़्यादा और मुनाफा भी चार गुना है। तो इसे आप पूरा जरूर देखें, क्योंकि मैंने इस बिजनेस से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी, जैसे इस बिजनेस को शुरू करने के लिए हमें कितने जगह की ज़रूरत होगी, इससे संबंधित कौन-कौन सी मशीनें हैं और यह मशीनें हमें मिलेंगी कहाँ, इसकी कीमत कितनी है, रॉ मटेरियल कौन-कौन से लगेंगे और मिलेंगे कहाँ, और साथ में यह भी बताऊंगा कि इस बिजनेस को शुरू करने के लिए हमारी लागत कितनी आएगी और यह भी बताऊंगा कि आपको इस बिजनेस में मुनाफा कितना होगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सर्जिकल मास्क बनाने के बिजनेस के बारे में। दोस्तों आपको मालूम है कि आज कोरोना वायरस की वजह से भारत नहीं बल्कि पूरी दुनिया के 90% लोग सर्जिकल मास्क का उपयोग कर रहे हैं और ऐसा बताया जा रहा है कि दुनिया कोरोना वायरस के खात्मा के बाद पूरी तरह बदल जाएगी और भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के सभी लोग life time social distancing, surgical mask, hand wash एवं सेनेटाइजर का उपयोग करते रहेंगे। ऐसे में इसका बिजनेस शुरू करके आप काफ़ी लंबे समय तक लाभ कमा सकते हैं और इसकी मार्केट के बारे में तो आपको पता ही हो गया है कि अब लाइफ टाइम के लिए मजबूत हो गया है। तो दोस्तों इस बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर एवं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर मैं हैंड सैनिटाइजर एवं हैंड वॉश के बिजनेस से संबंधित वीडियो भी अपलोड करूंगा जो आप आसानी से देख सकते हैं। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों सर्जिकल मास्क का बिजनेस में आप मशीन का उपयोग करना चाहते हैं तो आपको शुरुआती तौर पर पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना होगा। यदि आप हाथों से घर पर बनाना चाहते हैं तो आप बीस हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट से इसे शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों अब देखते हैं कि मशीन एवं रॉ मटेरियल हमें मिलेंगी कहाँ। दोस्तों इस बिजनेस से संबंधित मशीन के लिए आप W W dot India mart dot com पर आ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक Mask Making मशीन जो है ढाई लाख रुपए की है। इसका प्रोडक्शन कैपेसिटी 150 पर मिनट है, यानी कि 150 मास्क जो है एक मिनट में बनाकर तैयार कर देगी। ये जो कैपेसिटी इसका 5 किलोवाट की ये मशीन है। ये मशीन टाइप ऑटोमेटिक है, तो आप यहाँ से ये मशीन खरीद सकते हैं। वैसे सप्लायर का नंबर भी आप देख सकते हैं, इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं, नहीं तो आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं। बहुत सारे सप्लायर होंगे जो कि ये मशीन आपको दे सकते हैं, नहीं तो मार्केट से भी आप जाकर खरीद सकते हैं। दोस्तों मशीन लेने के बाद हमें रॉ मटेरियल की ज़रूरत होगी। रॉ मटेरियल के लिए भी आप इंडिया मार्ट पर आ सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है Jai Shri blue surgical face mask non woven fabric, ये जो है आर एस एक सौ पैंतीस रुपये किलोग्राम है, यानी कि एक सौ पैंतीस रुपये का एक किलोग्राम ये कपड़ा जो है फैब्रिक ये मिलेगा आपको। एक किलोग्राम में लगभग दो सौ मास्क बनकर तैयार हो जाता है। इसका ब्रांड जो है जयश्री का है, जीएसएम जो साइज है 10 से 40 जीएसएम का है, कलर ब्लू, नॉन ओवन है। तो आप यहाँ से इसे भी मंगवा सकते हैं, नहीं तो ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, बहुत सारे सप्लायर मिलेंगे आप तक पहुँचाने के लिए, नहीं तो आप मार्केट से भी खरीद सकते हैं। इसके बाद कच्चा माल में हमें इलास्टिक की भी ज़रूरत होगी, यानी कि ईयर लूप जो हम मास्क में कान में फंसाते हैं वो ईयर लूप, तो ये भी आप इंडिया मार्ट से खरीद सकते हैं, नहीं तो मार्केट से भी ले सकते हैं। इसकी कीमत जो है एक पॉइंट एक रुपया पच्चीस पैसा प्रति मीटर है। तो ये भी रॉ मटेरियल के रूप में हमें खरीदनी होगी। इसे भी आप मार्केट से खरीद सकते हैं या ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, बहुत सारे सप्लायर आपको मिल जाएंगे। दोस्तों प्रोडक्शन होने के बाद अगर हमारा माल बन के तैयार हो जाता है तो हम इसे किस रेट में बेचेंगे, तो रेट देखने के लिए मैं आपको लेकर आया हूँ फिर से इंडिया मार्ट पर। और आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँच रुपये प्रति पीस है, तीन रुपये निन्यानवे पैसा प्रति पीस है, चार रुपये प्रति पीस है, यहाँ पर देख सकते हैं छः रुपये प्रति पीस, यहाँ पर देख सकते हैं आप पाँच रुपये प्रति पीस, यहाँ पर देख सकते हैं सात रुपये है। तो इस तरह इसकी रेट तीन गुनी ज़्यादा बढ़ जाती है, चार गुनी ज़्यादा हो जाती है, जबकि एक सौ पैंतीस रुपये फैब्रिक खरीद के हम 200 मास्क बना सकते हैं एक केजी में। तो उस हिसाब से अगर इसको आप कैलकुलेशन करें तो कितना बड़ा मुनाफा है इस बिजनेस में आप सोच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे हम इस बिजनेस से संबंधित प्रॉफिट रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। एक प्रॉफिट रिपोर्ट के माध्यम से हम समझेंगे कि इस बिजनेस में हमारा कितना मुनाफा हो सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फिक्स कैपिटल की, यानी कि मशीनरी एंड इक्विपमेंट पर होने वाले खर्च के बारे में। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नंबर में है सर्जिकल मास्क मेकिंग मशीन। ये मशीन जो है हमें खरीदनी होगी, इसकी कीमत ढाई लाख रुपए है और उसके साथ टूल्स और एसेसरीज भी कुछ होंगे तो उसमें हमें पाँच हज़ार रुपये खर्च करने होंगे, यानी कि दो लाख पचपन हज़ार रुपये हमें फिक्स कैपिटल में खर्च करने होंगे। ये फिक्स हो जाएगा, इतना तो खर्च करना ही पड़ेगा। इसके बाद हमें रॉ मटेरियल खरीदने के लिए अलग से पैसे चाहिए। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की, यानी कि आप देख सकते हैं works raw material, utility and other expenses per day, यानी कि एक दिन का यह हिसाब किताब जो है। तो एक नंबर में देख सकते हैं नॉन ओवन फैब्रिक जो है हमें सौ के जी खरीदना होगा। वैसे मशीन का जो कैपेसिटी है 150 फेस मास्क जो है एक मिनट में बना सकती है, यानी कि पूरे दिन में 250 केजी ये फैब्रिक जो है कंजप्शन कर सकती है। लेकिन हम यहाँ पर 100 केजी ही रखें। 100 केजी अगर हम कंजप्शन करते हैं तो एक सौ पैंतीस रुपये के रेट के हिसाब से ये तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। दो नंबर में देखिए ईयर लूप, जो ईयर लूप यानी कि इलास्टिक हमें खरीदना होगा, इसमें 5000 मीटर इलास्टिक लग जाएगा। तो एक रुपया पच्चीस पैसा के हिसाब से इसका छः हज़ार दो सौ पचास रुपये इसके हो जाएंगे। तीन नंबर पे आप देख, देख सकते हैं पैकेजिंग मटेरियल जो है हमें 2000 पैकेट बनेगी। इसमें दस दस का अगर हम एक पैकेट बनाते हैं नॉर्मल सा पैकेट तो 2000 पैकेट बनेगी। तो एक पैकेट का पचास रुपये के पचास पैसे के हिसाब से एक हज़ार रुपया हमारा पैकेजिंग पर खर्च हो जाएगा। लेबर, चार नंबर में लेबर देख सकते हैं, दो लेबर रखेंगे और पाँच सौ रुपये प्रति रोज देंगे तो एक हज़ार रुपये हमारा लेबर पे खर्च हो जाएगा।
नंबर पाँच में आप देख सकते हैं ट्रांसपोर्टेशन चार्ज जो है हम एक हज़ार रुपये उसको उस पर खर्च करने होंगे। और छः नंबर में मिसलेनियस एक्सपेंसेस एक हज़ार रुपये। और सात नंबर में आप देख सकते हैं पावर, पावर तीस यूनिट हमारा आएगा इसका छः रुपये के हिसाब से एक सौ अस्सी रुपये हमारा एक दिन का पावर का भी पैसा देना होगा। आठ नंबर में देख सकते हैं रेंट। अगर हम इस बिजनेस को शुरू करते हैं और जगह जो नहीं है हमारे पास तो रेंट पे लेंगे। अगर पंद्रह हज़ार रुपये प्रति मंथ देते हैं तो पाँच सौ रुपये एक दिन का उसका चार्ज हो जाएगा रेंट का। टोटल हमारा एक्सपेंसेस यानी कि एक दिन का जो हमारा खर्च है चौबीस हज़ार चार सौ तीस रुपये आएगा। उस हिसाब से आप देख सकते हैं नीचे net दो सौ piece face mask is product in one K G fabric. एक के जी फैब्रिक में जो है दो सौ पीस फेस मास्क आराम से बन सकता है। तो सौ के जी में कितना बनेगा, तो सौ इंटू दो सौ यानी कि बीस हज़ार पीस हमारा फेस मास्क बनकर तैयार हो जाएगा इतने खर्चे में। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इस बिजनेस के प्रॉफिट रिपोर्ट के बारे में। आप देख सकते हैं प्रॉफिट रिपोर्ट ऑफ बीस हज़ार फेस मास्क पर डे, यानी कि एक दिन में हम बीस हज़ार फेस मास्क तो बना ही लेंगे, लेकिन मार्केट में भी सप्लाई करना है। तो आप नीचे देख सकते हैं cost of production one piece, एक पीस का हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अगर हम निकालते हैं तो चौबीस हज़ार चार सौ तीस रुपये हमारा जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का एक दिन का, वो डिवाइडेड बाई ट्वेंटी हज़ार यानी कि बीस हज़ार फेस मास्क बन गया हमारा। तो उस हिसाब से एक रुपये बाईस पैसे हमारा एक पीस का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पड़ रहा है रॉ मटेरियल सहित। अगर इसका मार्केट वैल्यू हम देखें यानी कि market price of one day one piece, एक पीस का मार्केट प्राइस देखें तो तीन से छः रुपये मैंने आपको इंडिया मार्ट पर दिखाया था, तीन रुपये से लेकर आठ रुपये तक एक पीस का कीमत था। तो उस हिसाब से उतना में तो हम नहीं बेच सकते हैं क्योंकि हम रिटेलर नहीं हैं, हम मैन्युफैक्चरर हैं। तो मार्केट में हमें कम रेट में सप्लाई करना होगा ताकि उन लोगों को फ़ायदा होगा, तभी हमसे वो लेंगे। तो यदि हम मार्केट में एक पीस का रेट अगर दो रुपये लेते हैं, मात्र दो रुपये, तब भी टोटल प्रोडक्शन हमारा कितना है बीस हज़ार। आप देख सकते हैं टोटल प्रोडक्शन ऑफ पीसेस बीस हज़ार पीसेस है हमारे पास। तो टोटल कॉस्ट देखे इसका, टोटल वैल्यू देखे तो टोटल मार्केट वैल्यू इसका हो जाएगा बीस हज़ार इंटू टू, यानी कि चालीस हज़ार रुपये हमारा एक दिन का मार्केट वैल्यू हो जाएगा, चालीस हज़ार रुपये। उस हिसाब से अगर हम प्रॉफिट निकालें तो प्रॉफिट इन वन डे, एक दिन का अगर प्रॉफिट हम निकालते हैं तो चालीस हज़ार यानी कि हमारा market value minus cost of production एक दिन का चौबीस हज़ार चार सौ तीस इजकल टू आएगा हमारा पंद्रह हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये एक दिन का प्रॉफिट। सिर्फ एक दिन का प्रॉफिट हमारा पंद्रह हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये आएगा। उस हिसाब से अगर हम एक महीने का प्रॉफिट निकालें तो इन वन मंथ यानी कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ सत्तर इंटू थर्टी Is equal to देखें तो चार लाख सड़सठ हज़ार एक सौ रुपये हमारा एक महीने का प्रॉफिट आ जाएगा। एक महीने में हम चार लाख सड़सठ हज़ार एक सौ रुपये कमा सकते हैं इस फेस मास्क का बिजनेस करके। इसमें बहुत ही ज़्यादा फायदा है। अगर हम सौ के जी माल खपत नहीं कर पाते हैं, मार्केट में सप्लाई नहीं कर पाते हैं प्रोडक्शन होने के बाद, सिर्फ बीस के जी भी अगर एक दिन में हम कंजप्शन करके और मार्केट में फेस मास्क को सप्लाई कर दे बीस के जी को, तो आप देख सकते हैं नीचे चार लाख सड़सठ हज़ार एक सौ डिवाइडेड बाई फाइव, यानी कि फाइव से डिवाइड करेंगे तो तिरानवे हज़ार चार सौ बीस रुपये हम फिर भी मंथली इनकम कर सकते हैं पाँच लाख रुपए से बिजनेस को शुरू करके। दोस्तों, सर्जिकल मास्क के बिजनेस को शुरू करने के लिए किसी पंजीकरण की, लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि यह एक आम उत्पाद है जिसका निर्माण कोई भी व्यक्ति कर सकता है और कोई भी व्यक्ति इसका इस्तेमाल भी कर सकता है। लेकिन यदि आप मशीन लगाकर इस बिजनेस को करते हैं तो आपको इसके लिए ट्रेड लाइसेंस लेना आवश्यक है और साथ ही अपने व्यवसाय को एम एस एम ई के तहत पंजीकरण करवाना भी जरूरी होता है। आप साथ में जी एस टी भी पंजीकरण करवा लें। तो दोस्तों, इस वीडियो में दी गई सर्जिकल मास्क की बिजनेस के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी, आप इस वीडियो के माध्यम से हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस चैनल पर बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं जो कि छोटी इन्वेस्टमेंट में अलग-अलग तरह के बिजनेस के बारे में जानकारी देती हैं। उससे देखने के लिए आप इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।